हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। इस वीडियो में हम बात करेंगे परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब के बारे में। राजभाषा ऑफिसर की भर्ती निकाली गई है, एनी MASTER DEGREE यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पूरे भारत से ही जो है आवेदन कर पाएंगे। सैलरी 85,000 आप लोगों को मिलेगी, साथ में फ्री रेजिडेंस की सुविधा भी आप लोगों को यहाँ पर दी जाती है। तो चलिए देखते हैं बाकी जो है डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए नोटिफिकेशन चेक करेंगे, कहाँ से जो है ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, नेशनल इंश्योरेंस, अ, यहाँ से जो है vacancy जारी हुई है। बहुत सारे, उम, पोस्ट पर vacancy आई है। केवल हम उसी vacancy की बात करेंगे जहाँ पर, अ, MASTER DEGREE आपने किसी भी सब्जेक्ट से हासिल किया है तो वहां आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ में हिंदी राजभाषा ऑफिसर की जो vacancy निकाली गई है, सैलरी आपको बता ही दी है मैंने, काफ़ी अच्छी सैलरी यहाँ पर दी जाएगी, परमानेंट गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है। तो अलग-अलग जो है पोस्ट है जिसमें हम बात करेंगे यहाँ पर जर्नलिस्ट ऑफिसर की, जहाँ ग्रेजुएट या post graduate any stream arts commerce science जिससे भी आपने जो है ग्रेजुएशन की है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, 60% मार्क्स हैं आप लोगों के, तो बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है तो S C S T category, अ, जो कैंडिडेट हैं इनको आरक्षण का फायदा जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग ही जो है मिलेगा। 55% मार्क्स जो है यहाँ पर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में मांगे गए हैं जर्नल, जर्नलिस्ट ऑफिसर के पद के लिए। नेक्स्ट जो है हिंदी राजभाषा ऑफिसर की जो vacancy है, तो MASTER DEGREE यहाँ पर हो, आपको चाहिए, अ, हिंदी साथ में इंग्लिश एज ए कंपलसरी या इलेक्टिव सब्जेक्ट के साथ 60% मार्क्स के साथ में। बहुत सारे ऑप्शन हैं तो आप ऑप्शन जो है देखें। MASTER DEGREE जो है आपका होना चाहिए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी इन इंग्लिश में और हिंदी जो है एक कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में, या फिर MASTER DEGREE अगर आपने किया है हिंदी या इंग्लिश से और हिंदी मीडियम से पढ़ाई की है या इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई की है, ठीक है, तो सभी जो है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ओवरऑल जो है यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को बताऊं, अगर आपने MASTER DEGREE हिंदी से किया है या इंग्लिश से किया है तो भी आप जो है यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपने हिंदी मीडियम से पढ़ाई की है तो इंग्लिश जो है आप लोगों का जो है एक कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए। अगर आपने इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई की है तो हिंदी आपके एक कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए। ये चीज़ आपकी जो है क्लियर हुई होगी। 60% मार्क्स जो है सभी कैटेगरी को यहाँ पर चाहिए MASTER DEGREE में। S C S T category के लिए यहाँ पर 55% मार्क्स मांगे गए हैं। एज की अगर हम बात करें तो 21 साल जो है मिनिमम एज है और अधिकतम जो है वो 30 साल यहाँ पर रखी गई है। एज रिलैक्सेशन तो मैंने आपको बताया सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है तो उसी के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर एज रिलैक्सेशन कैटेगरी वाइज दिया जाएगा। एस सी एस टी 5 साल की, अदर बैकवर्ड क्लासेस 3 साल की, अ, पी डब्ल्यू ई डी की 10 साल की, एक्स सर्विसमैन, अ, 5 साल की। नेक्स्ट जो है, अ, जो विडो है, डाइवोर्स वुमेन है और ऐसी जो कि अपने हस्बैंड से जो है वो, अ, सेपरेटेड हो चुकी हैं, अलग हो चुकी हैं, तो 9 साल की छूट यहाँ पर इनको दी जाती है।
तो अच्छे से जो है वीडियो देखिए ताकि सारी चीज़ें क्लियर हो अगर आप आवेदन करना चाहते हैं। बाकी जो है यहाँ पर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए अगर आप आवेदन करते हैं तो यहाँ पर कौन कौन से जो है नियम लागू होते हैं तो ये सारी चीज़ें जो आप देख लेंगे नोटिफिकेशन में। मेन चीज़ें जो है मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देती हूँ। तो यहाँ पर जो है आप लोगों का एक एग्ज़ाम होगा और यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ हिंदी ऑफिसर के लिए। तो हिंदी ऑफिसर के लिए जो एग्ज़ाम रहेगा तो आपकी जो है reasoning, general awareness, English language, English से हिंदी और हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट, ये आपका पूछा जाएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश ग्रामर के क्वेश्चन रहेंगे, Hindi language essay, comprehension, letter writing, ये यहाँ पर रहेगा। यानी कुल जो है यहाँ पर 250 मार्क्स का आपका रहने वाला है, ठीक है। और दोनों ही मीडियम में रहेगा, इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में आपका एग्जाम होगा। तो यहाँ पर जो है मार्क्स इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन किया है हिंदी लैंग्वेज सेक्शन सिक्स, जैसे ऐसे है ट्वेंटी मार्क्स का, प्रेसिस जो है दस मार्क्स का, कॉम्प्रिहेंशन दस मार्क्स का, लेटर राइटिंग दस मार्क्स का। इस तरीके से जो है आप लोगों का यहाँ पर एग्जाम होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ऊपर बता देती हूँ important date. National insurance company limited, यहाँ से जो है vacancy आई है। रजिस्ट्रेशन की date जो है वो 2 जनवरी 2024 है, यानी 2 जनवरी से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। last date रहेगी 22 जनवरी। ये इंपॉर्टेंट date आप ध्यान में रखें। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल यहाँ पर लग रही है, ऑफिसर का पद है और यहाँ एग्जाम भी रहेगा और साथ में जो है एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पर बिल्कुल रखी गई है। 2 जनवरी 2024 से लेकर 22 जनवरी 2024 एप्लीकेशन फीस पेमेंट date है ये, ठीक है। अभी एग्जाम की date जो है वो क्लियर नहीं है। तो और भी जो है vacancy है, जैसे डॉक्टर एमबीबीएस की 28 पद है, लीगल के 20 हैं जिन्होंने लॉ में किया है, फाइनेंस के 30 हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर साइंस से जो है जिन्होंने ग्रेजुएशन किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, तो 20 vacancy निकाली गई है। ऑटोमोबाइल इंजीनियर के 20 vacancy है। हिंदी RAJBHASHA OFFICER की 22 है। जर्नलिस्ट की सबसे ज़्यादा vacancy है जो कि मैंने आप लोगों को बताई, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से आपने किया है, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, किसी भी स्ट्रीम के कैंडिडेट, तो यहाँ पर 130 vacancy निकाली गई है जर्नलिस्ट की, ठीक है, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी की 68 है, ओबीसी की 24 है, एससी की 18 है, एसटी की 7 है, ईडब्ल्यूएस की 13 है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर 60% मार्क्स आपका ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में मांगा गया है, बस इतना ही, ठीक है। और एग्जाम जो है वो सभी पोस्ट के लिए रहने वाला है। एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पर आप देखें, अभी जो है 85,000 आप लोगों की सैलरी है, फ्री रेजिडेंस दिया जा रहा है, ठीक है। अब इतनी सारी चीज़ों को अगर देखते हैं तो एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पर 1000 रखी गई है आ, सभी कैटेगरी के लिए। बाकी जो S C S T P W B D category है इनके लिए जो है ढाई सौ रुपये। एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ रहेगा, तो बाकी जो पोस्ट है हिंदी राजभाषा को छोड़ के, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 33 जो है एग्जाम सेंटर रहेंगे। हिंदी राजभाषा के लिए आप देखें, अभी जो है बहुत सारे कैंडिडेट जो कि मेरे सब्सक्राइबर हैं, जैसे बिहार के हैं तो पटना सेंटर रहेगा, आप लोग एग्जाम देने के लिए पटना जाएंगे। चंडीगढ़ के चंडीगढ़ या मोहाली जाएंगे। दिल्ली एनसीआर के जो हैं दिल्ली एनसीआर में एग्जाम होगा। गुजरात के जो है अहमदाबाद गांधीनगर में होगा। मध्य प्रदेश के जो कैंडिडेट हैं उनका भोपाल में ही हो जाएगा। rajasthan के जो है जयपुर में हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में जो है सेंटर रहेगा। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आप जो है गुजरात में रहते हैं और अगर आप किसी कारणवश जो है रह रहे हैं बिहार में तो सेंटर आप बिहार भरे, ठीक है, और rajasthan के जो कैंडिडेट हैं वो जयपुर भरे। ये आप जो है अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग जो है सेंटर भरेंगे। कैसे अप्लाई करना है, सबसे पहले तो आप लोगों को मेन वेबसाइट पर जाना है। ये मेन वेबसाइट है national insurance dot N I C dot C O dot in. How to apply, सबसे पहले एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर फीस पेमेंट करना होगा, उसके बाद डाउनलोड, स्कैन एंड अपलोड जितने भी डॉक्यूमेंट हैं। date जो है वो बता दी गई है, 2 जनवरी 2024 से 22 जनवरी 2024 तक जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बाकी अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो एप्लीकेशन प्रोसीजर जो है वो नीचे एक एक स्टेप जो है आप देखते जाएं और फॉर्म फिल करते जाएं। इसका लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं। vacancy काफ़ी अच्छी है। सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर आना है आप लोगों को। उसके बाद तो यहाँ ऊपर आप लोगों को दिखाई देगा रिक्रूटमेंट, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, ये आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा। तो इस तरीके का जो है नेक्स्ट पेज आएगा। तो सबसे ऊपर दिया हुआ है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, 274 vacancy है, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना होगा और बाकी जो है आप लोगों के सामने ये पूरा नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप लोग फॉर्म भरेंगे, सबसे पहले इसे पढ़ेंगे, अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, क्योंकि अगर कुछ भी छूट गया हो तो आप यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट जो चीज़ें होती हैं वो मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताती ही हूँ। ठीक है, जैसे अगर कोई कैंडिडेट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इसके लिए आवेदन करना चाहता है तो B E, B tech, M E, M tech, computer science में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या एम सी ए होना होगा 60% मार्क्स के साथ में। ठीक है, बाकी चीज़ें जो है वो आप देख सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.